पंजाब दी आखास खबरां दी खास बुलेटन दिनाल में हर्शर अरनकॉर आज 18 मई यह ते दिन मंगलवार है खबरां दे विस्थार तो पहला खास खबरां थोनु दास्ते ने हा पंजाब दी स्यास दे नाल जुड़े ए खबर है के टी इंसाते ब्रामपुरा दी अगवाई दे विच श्रोम्नी कालीदल संजोक्त नवी पाटी बण आदेती गई है बंजाब स्कूल सिख्याबोर नहीं अट वी दानिती जा ऐलान दिता है फेल विद्यारथिया नू महाल ठीक हों तो बाद एक होर मौका मिलेगा जद के आठमी दानती जानद और 98.88 फीस दी रहा है ते 10वी दानती जानद और 99.93 फीस दी रहा है शिरीगुरु ग्रांच साहिब जी दी बेद बीनाल जुड़े दो मामलियां दे विच गिरिफतार कीतेगे 6 डेरा प्रेमियां दा इकी तक पुलिस रमांड लेला गया है फ्रीकोट अदालत ने पुलिस नू चार दिनां दा पुलिस रमांड देन दी इजाज़त दे दती बरगाड़ी विच शिरीगुरु ग्रांच साहिब जी दे डेट सू अंग पाड के खिलारे सी ते सौ अंग पिंड हरीनों दे विच खिलारे जाने सी उना गुरु ग्रांच साहिब दे सौ अंग ते जल्द प्रेमियां दे कबजे विच होन दा दावा कीते ते उद्धर डेरा प्रेमियां दे वकील विनोद कुमार मौंगा ने पुलिसरमान डियर जीदा विरूत कर दें के हैं के 6 साल पुराणी केस दी CBI हर पक्त जांच कर चुकी है पर ताल तो बाद डेरा प्रेमियां नों क्लीन चेट वी मिल चुकी है अना डेरा प्रेमियां दे गिर्फतारी तो बाद पंजाब दे ता आर्मे कते सियासी लीडर की केंदे ने ओवी इस बुलेटन दे विच थौनों दसांगे बेयादबी मसले ते पंजाब दी सियासत वी पकी होई है कॉंग्रिस विदाएक परगर्ट सिंग ने कैप्तन दे खिलाफ बागी तेवर दिखाउं दियां इल्जाम लाएने के मुख मंत्री ने अपने सियासी सकत्तर दे जरिये में नूतम की देती है परगर्ट सिंग दे इना इल्जामा तो बाद पंजाब दी सियासत दाकी रुख है ओवी इस बुलेटन दे विच विस्थार नाल थौनों दसांगे अर्बसागर विच उठे चक्करवाती तूफान ने कई सूबयां दे विच कहरटाया होया महाराष्टते करनाट का दे विच चौदा होर मौता होन दी खबर मिली है तेज हवामा कारण दो किष्टियां कंडे तो दूर हो गई याने जाल सैना दे दो जंगी बेडे किष्टियां विच स्वार 410 यात्रियां नूब चाउन लई पहुंचे पच्मी बंगाल दे विचछ CBI दे वलों त्रेण मूल लीडरां अते मांत्रियां दी गिर्फतारी तो बंगाल दे विच कमसान माच गया CBI अदालत विल्लों दित्ती जमान ते कलकत्ता हाई कोट ने रोकला दित्ती ममता बिनार जी ने लीडरां दीरे हाई ले CBI दी दफ्तर बाहरत आर ना दित्ता सीुबें दू अधिकारी ते मुकल रोय खिलाफ कारवाई ना हों तवी स्वाल उठे ममता ने किहा के मेनुवी ग गिरफ्तार कार लो त्रिनमून लीडरां दी गिरफ्तारी खिलाफ पूरे बंगाल देवेच काल मुझारे होई लीडरा ने क्या के पहला खेती का नूना दे हाक विच खड़न आते मंगरों लोकां दे विरोध विच यू टर्न लैंड वाली इस पार्टी नू किरंजीत को और महल कला कांड वरगे जंत कंदोलन दे हाक विच सदा डटे रैंड वाले आगू खिलाफ बोलन दा कोई हाक नही मानसां दे एलवे स्टेशन नेड़े लाइतार ने दे 200 नती में देन सैंकडे किसान मार्द औरता ने शेयर दे विच रोस पर पूर रैली करंतुबाद गुर्दवारा चौंक तक परदर्शन कीता ए रोस मुझदारा श्रोमनी अकाले दल दे खिलाफ कीता गया संज्युक्त किसान मोर्चे दे लीडरा ने हर्याना दे किसाना दी शिलागा कीती है कि हर्याना दे किसान एक निक्के जहे सदेते ही पूरे प्रोग्राम नूँ पूरी तरा दिराल सफल बना अधन देने यते जिस तरा बीजेपी ते जेजेपी लीडरां दा विरोध कीता जार है जे इसे तरां जारी रहा ता साधी जेत दूर नहीं है। कोई जमीन नहीं सी। जेक्टिव तो मन्जूरी लई ते ना ही इस बारे एक्जेक्टिव नो कोई जानकारी ही दिती गई ना इस पर्ती लिए खबारा नो कोई इस्तिहार दिता गया। जे भी इलजाम लाया के सिद्धी पर्ती किते गे मुलाजमा विच बाउते तां बीपीज गीर कोई नेडले अधिकारियां दे रिष्टेदार ने। जानकारी मुलाजमा दे नाल बदसलुकी दे दोश विच आप लिडर नू गिरिफतार कीता गया है। जे भी इलजाम लाया के जदो बोडलोन गया था बिट्टु ने साधनाल बदसलुकी कीती काम विच विगन पाया। हायश मूरे इसारे अध्यापक पहुंच गे सी। दिल्ली लुद्याना मार्गतेवी आवाजाई वेरुसगारा ने ठाप करदती सी। लुद्याना तो खबर है जिते पुलिस कमिशनर दफ्तर दे विच पुलिस तो परेशान हो के एक आदमी ने अपनी पतनी याते दो बच्चियां सने आतम दा करंदी को शिश कीती पार उथे मौजूद पत्तर कारा ने इस परिवार नूब बच्चाले आहालां के उथे साल बाई मार्शनू क्रोना कारण लॉक डाउन लग गया ता दुकान बंध हो गया इसी कोई काम तंदा ना चल लया ता उसने कुछ होर काम शुरू कर लया उस दरजान उस पास से हो गया करीब 15 दिना बाद दुकान ते जानदा ते स्वाई करके वापस आ जानदा अठाई जनरी 2021 दुकान ते गया ते सारे समान दी वीडियो बना के वापस आ गया ठाई मार्शनू उस दे परादा फोन आया के दुकान कोई पेंट करवा रहा जोदो मौके ते जाके देखिया ता सारा समान गायब सी दुकान मालक परदीप सिंग ने दसया के दुकान किसे होर ने पुलिस मुलाजम ने उसनू गाला कड के मोड देता ते पुलिस दी तक के शाही नू चाल रहे इस आदमी ने अपने परिवार ते दो निक्के बच्चयां समेत आतम दा करन दी कोशिश कीती नू वदा ओंदा एलान कारदता गया है यानि के चंडिगन विच पच्ची मई तक करफ्यू जारी रहेगा सिर्फ जरूरी वस्तुआ दिया दुकाना ही खुल सकन गया गया जरूरी वस्तुआ दिया दुकाना बांध रहेण गया शाम 6 वजे तो स्वेरे 5 वजे तक 18 साल तो वाद उमर वाले 2000 व्यक्तियानों रुजानना एथे करोना दे टी के लाए जानगे परश्यासन दे इस फैसले तो बाद दुकाना बांध होन करके वाख वाख मार्केट एसोसियेशना दे वलनों परश्यासन तो दुकाना खोलन दी मांग की तीचा रही है पंजाब स्कूल एजुकेशन बोर्ड ने एजडे नतीजे हैगे ने बिना पेपर ले एलाने ने क्योंकि 18 दे 10 दे पेपर नहीं होए पक्के पेपर राद कार देते गयसी क्रोना वाइरस दे कहर करके हालांके 12 दे पेपर होने ने जा नहीं होने इस वारे हले भी वद्यार्थी उड पास हो चुके ने कोल 3,3184 वद्यार्थियां दे विचो 3,213 पास हो गए ने होने जडे थोड़े जे फेल होन वाले पता नी केड़े वद्यार्थी ने ते उथे ही आठमी दे विच पास फीस दी जड़ी ओने नवे अशारिया ठासी फीस दी रही है थोड़ी जी काठ है अजन दस्माइ दे नतीजहां दे नाड़ो कोल 3,7272 वद्यार्थिया विचो 3,6894 वद्यार्थि पास हो गए ने इना सारे वद्यार्थियां नो पिछले पेपरां दे अधा आरते पास कीता गया है पिछले पेपरां दे विच जीमे बी पर्फॉर्मेंस इनने दित्ती सी उस्देया दा आते नतीजा दस्या गया है ते हुन तुसी नतीजा के में चेक कर सकते हूँ क्योंकि थोड़ी देर पहला ही नतीजा आया है सब तो पहला तुसी pseb.ac.in the website ते जाओ उस्तो बाद तुसी class 10 results link दे उते click करो उस्तो बाद मंगी हुई जानकारी तो आड़ा जो भी कुछ मंगया गया हुएगा क्योंकि रोल नंबर शायद इस वारी जड़ा बोर्ड दा रोल नंबर है होता जारी ही नहीं किता गया क्योंकि पेपर नहीं तो दा प्रेंट आउट वी कड़वा सकते हूँ जो जेड़े विद्याथियाने हले अपना नतीज़ा देखना है सारे नोसी best wishes जरूर दवांगे दूसरी एहम खबर पंजाब दी स्यासत दे नाल जुड़ी हुई है पंजाब दे विच कॉंग्रस दा जिड़ा संकट है मैंनू तम का रहे ने क्याप्टन दे वल्लों उना क्या के मैंनू बेयद्बी ते पुलिस फाइरिंग मामली विच अवास चुकन ते पुलिस केस दर्ज करन दिया तम किया दित्तिया गई याने परगट सिंग ने PC दोरान क्या के मोख मांत्री दे स्यासी सकत्तर ने मैंनू कारवाईदा सम्ण करन दे लेई त्यार रहन वास्ते क्या है परगट सिंग केंदे ने के कोविट दे पे आनक दौर दे विचवी एक मोख मांत्री अपने स्यासी सकत्तर नहीं अपने ही इक वदायकनू यानी के मैंनू सुनेहा दे रहे ने के तु त्यार हो जा तैन्नू पहला था केंदे मैंनू यकीन नहीं आया फिर मैं दो तिन वरी उनना नू पुछया के की एक कैप्टन ने के है ता उनना ने किया हाँ कैप्टन ने ही ये सुनेहा देता है परगट सिंग ने के मैंनू कैप्टन संदू दे मुख मंत्री दा सुनेहा आया के जे उसने बेद भी माम ले ते पुलिस फाइरिंग ते कारवाई दे लई मुखमांतरी कैप्टन दे खिलाफ अवास चुकी ता तू कारवाई दा समना करन दे लई त्यार रहीं। कि जे साच बोलंडी ए सजाया जी असी बियाद्वियां दी कोई गाल कीती है जी माइनिंग दी गाल कीती है ता फिर मैं सामना करन दे लिए बिल्कुल त्यार रहीं। परगट सिंग दा नाम भी सामने आ गया होर भी कुछ उनने गल्ला कहिया ने केने मंत्री ते विदा एककांदे नाल जड़ी ऐसी मुलाकात कीती है बैठक कीती है उदा मतलब ए नहीं कि यसी कोई तड़ा बना ले जी चार एमेले कठे मिल भी लई ये ता इस दा मतलब ए नही हो जानदा के यसी बगगी हो गया ते यसी वक्रातरा बना ले है परगट सिंग ने किया कि मैंनों आज सी के 2017 देविच कैप्टनम रिंदर सिंग दी आखरी पारी है ते वो पंजाब दे ले कुछ चंगा करके जानगे पर अफसोस है कि यसी पुठे रा पैगे तो इत्थे परिक है चुके ने के मैं हले ठीक हां बिल्कुल मेरी सेत भी ठीक है मैं अपना पारवी कटा आ रहे हां ते मैं अगलियां चोना लडांगा परगट सिंग ने किया कि मैंनों नी पता सी सियासते नी माड़ी हुंदी है असी इनने शांत ता नी बैठ सकदे कि पंजाब नू माड़ा नहीं किया क्यो एक और भी अपील किती परगट सिंग ने के मैं कैप्टन नूँ अपील करदा के ओ अपने कमरे दे विच कल्ले शीशे दे समने बैठ के सोचन क्यों करकी रहे ने परगट सिंग ने जोट सिंग सिद्दु दे खिलाफ विजलेंस जाँच टे स्वाल चुक दिया के बैठ के सुनील जाखड के रहे हैंने कॉंग्रस देपरदा आन के अपने विधायक दे बारे जहां करंदे बारे कोई सोच भी नहीं सकता केप्टन संधीप संदूर रा sty fem कि मैंनु सी अम साव ने एक मैसेज व्यता के ओ मैसेज वह ते तमकी ठोकना पहला ता सची गाल्या की मसूस बड़ा होया ते असी किद्धर नू तो रपए असली जेड़े इशू सी असी यो किद्धर नू ले गया क्योंके कोबड़ दा समा पंजाब बड़े डिफिकल्ट और हिंदोस्तान बड़े डिफिकल्ट दौर चो गुजर रहा ते ओस दौर दे विच एक चीव मिनिस्टर अपने पलिटिकल सेक्री रही एक मले सनिहा दे रहा हुएा जे विरोधी पार्टियां दी गल कर लिये ते श्रोमनी एकाली दल भी बोल रहे है, बीजेपी भी बोल रहे है, अते आम आदमी पार्टी भी बोल रहे है, श्रोमनी एकाली दल दे सीनियर लीडर विर्सा सिंग वल टोहा, कॉंग्रस विदायकर परगट सिंग दे खिलाफ बो की दिती है केंदे की परगट सिंग एननी पटक दी होई रू है एननी दुखी आतमा है जिना दी आतमा सड़े चार साल बाद जागी है तुसी पिशली सरकार वेच वी रहे हो यानि के परगट सिंग पहला अकाली दल दी सरकार चूंदे सी केंदे श्रोमनी अकाली दल तो पेरी कोई सुनदा ही नहीं ता फिर तुसी स्यासत नू जफी पाके क्यों बैठे हो। पेरी कोई स्यास नू जफी पाके क्यों बैठे हो। जान बुझ के लड़ाया कर रहे ने। परगट सिंग नवजोच सिंग सिद्धू अजही नाम ने जेडे के पंजाब दे मुद्ध्यानू लेके कैप्टन अमरिंदर सिंग दे खिलाफ खड़े हो गए ने। पर एस वालवी लाजमी तौरते उठ रहे ने के आखिरकार साढ़े चार सालां दे बाद ही इनानू ये सारे मुद्धे क्यों याद आये ने। पहला वी ये सरकार दे विच से गे पहला वी ये कॉंग्रस दे विदा आयक ने चार सालां तो क्यों चुप वेठे सी हून क्यों बोल रहे ने। तेहुन पंजाब राज मेला कमिशन दी चेर परसन मनीशा गुलाटी ने वी एक ठंडे बस ते विच प्या जड़ा केस है उसनू बार कड लियांदा है 2018 दा मसला है कैबनेट मंत्री चरंजीत सिंग चन्नी दा मसला है दखालस टीवी दिनाल खास तौरते गलबात कर दे हुई मनीशा गुलाटी ने दस्या कैबनेट मंत्री चरंजीत सिंग चन्नी दे खिलाफ दोजार अठारा दे विच मेला आईएस ने गल्त मेसेज पे जंडा मामला समने लियांदा सी उस वक्त वी कमिशन ने पंजाब सरकार तो सपश्टी करण मंगया सी पंजाब सरकार नो इस मामले दिवेच जवाब देन दे ली कहा सी एक बारान दिवेच जो खबरां पर काशित होया सी उस सारिया मनीशा गुलाटी ने फोटो कॉपी काड के दिखान्या प्रेस कॉन्फ गुलाटी ने किया क कि जिस वक्त मामला मीडिया दे वेचाया खोद चन्नी ने किहा सी के एक मैसेज गलती नाल मेला दिकारी दे फोन दे डिलिवर हो गे माफी भी मंगला इसी ते मामला रफा-दफा करंदी गल कही सी तो होन मनीशा गुलाटी ने जड़िए प्रेस नू जेड़े परशासने का अधिकारी है गिने वो कमिशन दी कारवाई ते स्वाल चुक रहेने के असी इंसाफ नी कीता पर हुण मनीशा गुलाटी ने पंजाब दी कैप्टन सरकार तो जवाब मंग दे एक हफ़ते दा समा देता है चितावनी देती है कि जे सरकार ने कोई जवाब ना देता कि चरंजीत सिंग चन्नी दे खिलाफ तुसी कारवाई की कीती है ता अगले हफ़ते सौंबार तो चंड दे खुद इस मामले च मैं सिव मोटो लेा सी सरकारा दे दवाहेट कमिशन काम नहीं कर दे असी अपना काम मैं जड़ा ओ पूरा अजाद रहे के काम कर रहे हैं ते मैंनो कुरसी जानदा कोई डर नहीं है तो इस मामले दे विच्वी जड़े सियासी माहिरो ही स्वाल चुक रहेने के मनीशा गुलाटी ने आखिरकार तिन साला बाद ए मामला जड़ा क्यों कड के लियांदा है 2018 दे मामले चुन तक कदे कोई कारवाई लेई पंजाब सरकानू नोटिस क्यों नीपे जया चरंजीत सिंग चन्नी ओही कैबिनेट मांतरी ने जिनाने कुछ दिन पहला सुबे दे जड़े दलित विदाएक ने उना दे नाल बैठक कीती सी ते एक हाँ जारे हा सी के हुण कॉंक्रस दे दलित विदाएक वी कैप्टन दे बागी तड़े विच खड़े हो गए ने सो एवी हो सकदा है के कैप्टन अमरिंदर सिंग दी सरकार दे वलों असिद्धे जां कहा दिया के टेड़े टांग दे नाल एक कारवाई करवाई जा रही होए हांची तो अनुसमनों बत्ताइए तो अडिमीडिया द्वरा है मैटर ध्यान है जिले आया गया सी दोजार अठारा दा मैटर एक आईस ओफिसर दा एक पंजाब दे मनिस्टर दे नाल ते ए ओधो सरकार नू नो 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 टिस जारी गिता सी कि सानू सपश्टी करन दो उनना मुख्य मंत्री साहब इसराइल दो रहे थे सानू आउना दे आन तो बाद उना दी स्टेटमेंट आई सी पब्ली कली कि यह मैटर सोट आउट हो गया मनिस्टर ने माफी मांग लिए क्यों कि कमिशन दे कोल कोई इन रिटन कंप्लेंड नी सी अपा वी ओधो फिर चुप कर हुन पिछले तेन सालांच मैं ए ओफिसर टाइम टू टाइम मेंनू केंदे रहे कि वो पंजाब चली जोड़के चली गी आपकी वज़े से आपके पास बहुत ताकत थी आपने कोई इनिशेटिव नी लिया आपने नी लिया मैंने कैसे नी लिया तुसे भी पाड़ लगके अफिसर बने हो तुसी सरकार तो जवाब मंग दे हुन फिर नियुज पर प्राच लगया थी उन पिछले शे दिना तो लगा थारो ओफिसर मेरे ते दबाव बना रहे ने मैं ओफिसर लोबीली काम नी कर दी और मैंनो थ्रेक्ट नी कर सकते ते मैं फिर भी मैं अपना जमीर बमार सकती है मैं तो ऑसक्ति करन म engag कि सरकार जी पब्लीक कर दे चोर जी सरकार ते नुमाई है करन ता तुसी इक करंगे मैं ता मैंनी मत्का चोक ते मारा वजे सोवार भॉकर तicism रहे ने myths बादलबर मामलेंगे ते मनी नमिशान ना कास रहे ने कैप्टनम रिंदर सिंग दे खिलाफता लगातार कासी रहे सी हुन बादल परवार्दे द्वाले होगे ने कि है कि मैं 6 नुवंबर 2018 तो बादला नू ओना खिलाफ लगे श्री गुरु ग्राण सहब जी दी बियद भी दी साजिश विच शामिल हों दे दोश्यां बारे कार दा रहे हां ओ डेरे वाले साद नू वोट बैंक दी सियासत वास्ते इस्तिमाल कर दे सी एना तथा वारे सुखवीर बादल दा की कहना है ए जवाब देन कई साल होगे ने कोई जवाब नी आया नव जो सिदू ने आज भी एक पुराणी वीडियो ही सांजी कीती है जिस सिदू ने सुखवीर बादल नू बरगाडी वीच तर ना देन बारे कहा सी। जारी किता गया सी, सिदू ने बादल परवाते निशाना कसते हैं के है के पांथ ने जिस दे नाल रोटी ते बेटी दी सांज ना रखन ली कहा सी, उना नाल इना ने नोटां ते वोटां दी सांज रखी 10 सांगा, खैरा ने किया के सुबीर बादल ने कैया के जे साठीड खिलाफ किसे कोड कोई सुबूत है ता जनता दिए दालत सामने पेश करो, खेरा ने किया के सुखबीर बादल नाले चोर नाले चतराई एस कहावते पूरे खरे उतर रहे ने सुखबाल खेरा ने कई जड़े सबूत ने सुखबीर बादल दे खिलाफ पेश किते लोकां दी कचैरी दे विच्छालां के सारे होन तक लोकां दे सामने वी आ चुके ने ए सारियां रिपोर्ट दे विच कईयां हुईयां गला ने जड़ियां सुपाल खेरा ने सारियां डिटेल दे विच दसीयां ते सुबीर बादल नू जड़े स्वाल किते ने ओसी तो अन्दास देया, केंदे 2012 दिये चोणा तो पहला तुसी डेरा मुखी रामरहीम दे खिलाफ बठेंडा दी सेशन कोट विचे 295 दा जो केस चाल रहा सी उसनू कैंसल क्यों किता ते ओ केस वापस क्यों लिया दूसरा स्वाल खेरा ने कीता है के कि तुसी ओस वाक्त शिरी काल तक सहिब दे ततकाली जथेदार, तक शिरी दवंदुमा सहिब दे जथेदार अते तक शिरी केसगड सहिब दे जथेदारानू मुख मंतरी दी कोटी वीच बुलाया सी जा नहीं बुलाया सी, 16 स्टंबर 2015 नूँ डेरा मुखी नू माफी देन लेके हा सी तीज़ा स्वाल की तुसी जथे दारा नू एस ले बुलाया सी तान जो डेरा मुखी दी फिल्म MSG नू पंजाब चे रिलीज किता जा सके उसनू आग्या दित्ती जावे चौथा स्वाल जदो शिरी गुरु ग्रान से ब्याद भी होई तुसी उसनू रोकन वास्ते की किता पांच जुआ स्वाल किसे भी डेरा प्रेमी दे खिलाव पंजाब पोलिस ने कोई कारवाई क्यों नी किती सिर्फ सिखा नू ही टार्गेट क्यों किता गया अगला स्वाल जिन्ना चर्तवाडी सरकार रही तुसी कोई विशेश उपराला करके दोशिया नू फड़न दी कोशिश क्यों नी किती उस तो बाद पुश्दे ने कोटपूरा ते बैबल कला दे विच जो गोडी चली उस गोडी कान दे विच शामिल पोलिस वाला दे नाम तुसी क्यों नामज़द नहीं किते आखरी स्वाल पुछे है के अपनी सरकार समय सुखबीर सिंग बादल ने CCTV फुटेज उस कट ना दी क्यों नहीं कड़वाई खेरा ने चलेंज कीता है के जे सुखबीर सिंग बादल मेरे इना स्वाला दा जवाब शिरी अकाल तक साहिव विखे जाके सौंखा के दिन देने ता असी समझांगे के सुखबीर बादल नू शिरी गुरू गरान साहिव दा डर है नहीं ता नहीं है उन देख दे आ के सुखबीर बादल खेरा दा चैलेंज कबूल देने जा फिर नहीं इना स्वाला दा जवाब देने जा फिर नहीं देने फ्रीद कोट अदालत ने बरगाडी बेदभी मामले दे विच नमी सिट वल्लों गिरफतार कीते गे छे लोकानू चार दिना दे पुलिस रमांड ते पेज़ तै फ्रीद कोट अदालत दे विचे ना सारे दोशियां दी पेशी होई दर असल एक दिन पहला ही श्रीगुरु ग्रांड साहिब जी दी बेदभी दे मामले दी पड़ताल करन दे लेई जड़ी नमी सिट बनाई है DIG SPS परमादी अगवाई हेठ उसने दावा कीता है के बरगाडी विच बेदभी दे दोमे मामले सुल्जा आलाए गए ने श्रीगुरु ग्रांड साहिब जी दे अंगा नू पिंड बरगाडी दियां गडियां विच खिलारन अते पोस्टर लॉन वाले दोमे मामले दे वि इस मामले दी परताल पहला DIG रणबीर सिंग खटडा कार रहे सी पार पंजाब ते हर्याना हाई कुट दी हुकमा तो बाद 4 मई नू पंजाब सरकार ने नमी जांच टीम बना दिती सी ते SPS परमाद नू नमी जांच टीम दा मुखी था प्यासी इस मसले ते जड़ी सिट कारवाई कार रही है इस ते हर्याना गुर्द्वारा प्रबंद कमेटी दे परदा आनबल जी सिंग दादुवाल केंदे ने के 6 लोकां दी गिर्फतारी सिर्फ गोंगलुआं तो मिटी चाड़न दे बराबर है सिर्फ एक खाना पूर्ती है क्यों सुरख्या दे देती सी इस मसले ते बीजेपी लीडर हरजीत गरेवाल केंदे ने के जे कोई सबूत ने ता उना नू सामने ले आके असल दोशियानू सजा देो बेयद भी मामले दी सियासत तो प्रेरित जाच नहीं होनी चाहीं दी जे कोई इस तरह कर देता ओ गुरु दि सो बीजेपी दे लीडर ने केप्टन साब नू सब्तो वड़ा दोशी मनेया कालियां दा इना ने नाम नी लिया होन आम आदमी पार्टी दिवारीयों दी है विदा एक कोलतार सिंग संधवा ने भी ब्यान दिता है केंदे ए ओही लोक ने जिडे छे गरफतार कीते गे ने ही लोक ने जिनना नू पहला भी गरफतार कीता गया सी एना नू ता कैप्टन सरकार ने खोद छे छे गनमेन दिते सी ए सारी वोटां दी खेड है क्योंके चोणा नेडे आ रेंगया ने जे सरकारां दी मानदारी हुन दी ता होन तक सानू 84 दा इनसाफ वी मिल जाना सी सरका भी बहिमान है सिर्फ चोणा तक समाट पा रही है सरकार फेल नहीं बहिमान साबित होई है जो मंत्री हुन बेयत भी मामले खिलाफ वाज चुक रहे ने असी उना दे शुक्र गुजार वी हैं ब्यान देंदे विच शोमनी अकालिदाल भी पिछे नहीं रहा शोमनी कालिदा सीनियर लीडर विर्सा सिंग वल्टोहा ने भी छे लोकां दे गिरफतारी बारे बोल देयां कि है कि बेयत भी मामले विच डेरा सिरसादी प्रेमिया दा हाथ हो सकता है इद इच कोई शक नहीं पर साढ़े चार साल जे तुसी इक कोई गल वार वार कही जाओंगे कि अकालि कोई सबूत है ता पेश करो लोकां दे कचैरी सामने पेश करो सियासत बहुत हो गई हुण ए गलना सी बरदाश्ट नहीं करांगे कि तुसी हर रोज कैंदियों कि अकाली दल जिम्मेवार है वल्टोहा ने कांग्रिस नू साका नीला तारा दिकट ना याद कराँ देयां कि ह कि बेयादबी दियां गलना ओ कर रहे ने जिना ने टैंक का नार साच खांड स्री हर मंदर साहब ते हमला कीता ताबया बैठे सिंगा नो शहीद कीता हजारा बच्चे बच्चियां लोका नो पर करमा दे वेचे शहीद कर देता इंदरा गांदी दे हुकम ते शिरी गुरु साहब दे अंदर साड़े आ गया ते ओ लोका जो बेयादबी दियां गलना कर दे चंगे नी लागदे अंदे ने फिर बेयादबी हो जांदी उस्तो बाद लोक बैबल कलां दे विच्च तार ना दे रहे सी ते गोली बारी कित्ती सी पुलिस ने जदों दो सिक्षिहीद हो गे सी ओस मसले दे वेच हुण नमी सिट बनाई गया दो नौजवाना नू गोली बारी दिनाल मार दता गया सी डियाजी अमसी दे पर दा आनमन जिंदर सिंग सिरसा दे वल्लों जो रकावगन साहिब गुर्दवारे दे कोविड केर सेंटर दे लेई अमता बचन तो दो क्रोडर पर लाए गये ने ओस मसले दे वेच्च हुण कमेटी दे साबका पर दा आनते जागो पार्टी प करके तलब किता जाओे, जीके ने कहा है कि सिरसा नू तलब करके हुकम दिता जाओे, एमता बचन तो जिनने अमानते पावगन सी से तो पैसे वापस मुढवाई करें पर नहीं किदि ए अर बनाया जा जावे और एंट पैसे वापस देना चाने हैं क्रोना दिगाल कर लिए ता यूपी दे विच जो गंगा नदी विचो लाशा मिल रहे हैं ने ओस मसले ते पहली वरी यूपी सरकार ने कोई ब्यान जारी किता है उत्तरपरदेश दी सुबा सरकार दे दस्ताविजान दे मताबिक COVID-19 दे मरीजान या मिर्तक देहां कई नदियां विचो मिलियां ने सिर्फ एक विचो नहीं मिलियां राइटर्स ते हवाले दिनाल खबर है के सूबा सरकार दी चिठी कैंदी है के म्र्तक देहां कई नदियां विछ मिलियांने इस दा कारण पिंडा दे विच बमारी ते गरीबी फैलन कारण हो सकदा है हुण तक मीडिया राही गंगा ते होर कई नदियां विच लाशा सुटे जान दियां रिपोर्ट्स आज्या सी पर इस दी अधिकार अरित पुष्टी नहीं कीती गई सी हुण सरकार ने ए मन्या है कि कई नदिया दे विच लाशा अंजाने पर इस दा कारण गरीब भी थे बमारी हो सकदा है लाशा दी रस्मी सिसकार कीते जान दी बजाये द्रयावा विच सुटे जान दी जानकारी मिली है बुरी तरह गड़ियां सड़ियां होईयां सी ते इस हालते विच में पक्केत औरते नहीं कह सकता के एक क्रोना देही मरीज सन मनोज सिंग ने चिठी विचेवी दस्या है के material दी कमी दे कारण लोक अपनियां तार्मिक रस्मा दे मुताबिक सस्कार नहीं कर सके इसकार के उना निलाशा दर्याद वेच वहादतियां ए जवाव है जड़ा ओ सरकार ने देता है पारद सीनियर वायरस विच्ञानी शाह जमील ने विच्ञानियां दे सलाकार ग्रुप तो अस्तीफा देता है एक कमेटी करोना वायरस दियां वख वख जड़ियां किस्मा ने उना दा पता लौन दे लई बनाई गए सी हाला के जमील ने अपने अस्तीफे दा कोई वी कारण नहीं दस्या है विच्ञानियां ने अधिकारियां नुँ नवे जड़ा वेरियंट दे बारे चेतन कीता सी पर केंदर सरकार ने इसनु गंबीरता दे नाड नहीं ले आ सी ते एस कमेटी तो शाह जमील ने अस्तीफा दे दता है हालांके स्तीफे दा कारण उनने नहीं दस्या पर पिछले दिनी सरकार दे वास्ते जो अलोशना कीती सी जमील दे वलो उसनु हिस्ता कारण मन्या जार है उनने अपने मैसेज दे विच के है कि मैं कोई कारण दसन लई मजबूर नहीं हा पिश्रे हपते जमील ने New York Times दे विच एक आर्टिकल लिख्या सी के एक वाइरोलोजिस्ट वजो मैं महामारी ते टीके दे विकास लेई नेडेयों कम कीता है मैं पारत सरकार वलो बनाएगी जीनोमिक्स उते इंडियन सार्स कोव टू कंसोर्टियम साइन्टिफिक एडवाईजरी कमेटी दा परदान वी हाँ एक जनवरी दे विच वाइरल वेरियंट दे उबा आरते संचालनू ट्रैक करन दे लिए बनाएगी सी मैंनू लगदा के वदे रे लागवाले रूप फैल रहेने पारतनों पवेखदियां होर मारू लेरां तो बचौन दे लेई हुन दो मिलियन तो वदे रे खुराकां रुजान्ना देन दी लोड है जाने पछाने विज्यानी ने करुन्ना महामारी ते काफी खुल के लिख दे ते बोल दे आ रहेने जमील वाइरस दे फैलान उस सही तरीके नाल नार रोक सकंडी तिखिया लोचना वी कादे रहेने दूसरी लहर दोरान मुलक दे विच पैदा होए हलात अते सरकार दी पुमिका बारे वी जमील ने खुल के लिख्या है पारदियां तिन्ने साइंस अकेडमियां दे चुने होए फैलोवी ने पार्थ सरकार दे खोजकारी दे सब तो वड़े अधारे कॉंसल आफ साइन्टिफिक एंड इंडस्ट्रियर रिसर्च ने डॉक्टर जमील नू शांती सवरूप पतनागर एवार्ड फॉर साइंस एंड टेकनोलजी दे नाल सनमा पंजाब दे करोना हलातां दी गालकार लेए ता शोमनी एकाले दल्दे परदान सुबीर सिंग बादल ने मुखमंतरी कैप्टन अमरंदर सिंग ते सूबे दे विच महामारी दोरान लोकानू दितियां जानवालियां सहूलता नू लेके स्वाल चुके ने ते सरकार नू फ पंजाब दे विच मिशन फते प्रोग्राम चलाया जाएगा जिस तहत पंजाब दे पिंडा दे विच कारकार जाके टेस्टिंग कीती जावेगी अते लोकां दी जडी सेंप्लिंग है ओ भी कीती जावेगी एसे दरम्यान एवी तो नू अपडेट दास देए के सरकारीर जिंदरा हसपताल पते आला दे विच पिछले चौवी कांटे दोरान करोणना दिन आल तेई होर लोकां दी मौत हो गई येना विचो छे पते आला जिले दे रैंड वाले सी जाद के तिन हर्याना तो सन बाकी पंजाब दे वाकवाक जिलें दे रैंड वाले सी पंजाब दे इस हसपताल दे विच मौतां दी गेंटी लगातार वद रही है लगातार एक कंटे दे विच एक मौतां पिछले किन्ने ही दिना तो दर्ज कीती जा रही है उस तो वद भी हो रहे हैं पर फिर भी लोक तड़ इस हस्पताल दे विच अपना इलाज करवाउंड देली पहुंच रहेने। गवर्नर वीपी सिंफ बदनओ दीअ गवाई दे विच चोई बेठक दे विच फैसला ले आ गया है कि चंडीकर दे विच करोना करफिय। ते हुण शास अनू दसनगे के अग्गे के में वदना है असी काली फंगस बारे वी विचार वटांदरा कीता है द्वाईयां दी द्रामत कर रहे हैं ते इसनू सही तरीके दिनाल ही वंडिया जावेगा उदर संजुक्त किसान मोर्चे ने हर्याना दे सारे किसाना नू किसान अंदोलन दे विच सरगर्म शमूलियत अते हर सद्धे नू सफल बनाउन दे ले वदाई दिती है केंदे जदो तो किसान अंदोलन शुरू होया है लीडरां दे वल्लों जेडा भी प्रोग्राम दिता जान्दा है पंजाब दी नाल नाल हर्याने दे किसान उसनू बहत ही तन देही दे नाल पूरा कर देने निबाउं देने किसान अपने जोश ते होश नू काइम राख दे हुए लीडरां दे विच बीजेपी दे जेजेपी लीडरां दा लगातार विरोध कर रहे नेते किसाना दे उत्षाद आही नतीजा है कि छोटे जेहे प्रोग्राम नूवी हर्याना दे किसान बहत ही वधिया तरीके दे नाल निबाउं देने ते जे किसान शांथ में टांग दे अपना विरोध जाहिर कारदे रहे ता किसाना दी जेता निश्चित है इसे दरम्यानी सिंजुक्त किसान मोर्चे ने वी जानकारी देती है के पटियाले दे चंडी पेंड दे मेजर खान जो के किसान अंदोलन दी शुरू आत तो ही ये थे डटे होय सी जदों तो शुरू होया अंदोलन करीब 6 मिने हो चुके ने एक वरी वी मेजर खान अपने पिंड नी गए उना दी मौत हो गई है मेजर खान किसान अंदोलन दे एक अनमोल ही रे सी उनना ने क्या के 26 नवंबर तो बाद एक वरी वी मेजर खान कार नी गए लगातार सिंगू बॉर्डर ते डटे होय सी किसान लीडरानों वधिया सलाहावी दे रहन दे रहन दे सी मजबूत पो मिकाने पों दे सी अचानक उना दी मौत ते संजुक्त किसान मोर्चे दे सारे लीडराने दुखदा पर घटावा कीता है ते उननों किसान मोर्चे दे शहीद ऐलान्या है संजुक्ति किसान मोर्चे ने दस्या है के मेजर खान दी इच्छा सी के मैं जितके ही वापस कार मोडांगा पर अफसोस है के मेजर खान उस तो पहला ही इस दुनिया तो रुखसत हो गए हर्याना दे विच सिर्साच जदो मुखमांत्री मनोहरलाल खटर दा विरोध कार रहे सी किसान एतवानू ताउना ते लाठी चार्ज कीता पुलिस ने उस दे विरोध दे विच किसान मजदूर संगार्श कमेटी दी अगवाई दे विच सिंगू बॉडर ते खटर सरकार दिय अर्थियां फूक के रोस मुझारा कीता गया करोना काल दे विच किसान अंदोलन नू कुछलन दी मन्शा केंदे नाकाम्याब होई है ते सरकार दा विरोध ऐसे तरह तिखे रूपच जारी रहेगा जिले दे किसान शामिल होंगे किसान लीडराने कले किसाना ही नहीं आम लोक कानुवी आपो अपनी अगडियां समेते थे पहुंचन दा सद्धा दिता है एकांतवास कारदे विच नहीं हो सकदा सी ते एवी नी 14 सी के कारदे किसे होर मेंबर नू करोना दी लाग लगे इस करके इसने कारदे लागे ही एक रुख ते अपना टिकाना बना लिया नाल गॉंडा जिले दे कोठा नंदी कॉंडा दा रैंड वाडा शिवा हैदराबादे इंजिनिरिंग कॉलेज दा विद्यार थी है ते एकांतवास तो बाद होन सेत मान दा करोना नाल जुड़ी एक खबर देरा दूंतो है जिथे हर दोहर दे एक निजी हस्पतालने 15 दिना दे विच करोना कारण मरे पैंट मरीजां दी जानकारी पर शासन नो ही नहीं दिती कवीड कंट्रोल रूम नो नहीं दिती गई इस मामले देसी जांच कर रहे हैं, दोशियां खिलाब सकत कारवाई करांगे तुन दे बाबबा बरफानी हां सपताल देविच पच्ची अप्रैल तो बारा में इदर मियान पैंट मौता हो यां पर इस दी जानकारी कोविड कंट्रोल रूम नू नहीं देती गई पंजाब दियां खास कबरां दे खास बुलेटन दे विच तो आड़े सब तो इजाज़त चौने यां तुसी सारे अपना ते आन रख्यों लोडवंदानी मदद कारदे रहा करो अफ वहां तु जरूर बाच के रहा करो तानवाद